प्रिय दोस्तों, आप सभी दर्शकों का सत्य को खोजने और जानने वाले धारावाहिक बाइबल अध्ययन कार्यक्रम Satya Vachan में मैं स्वागत करता हूँ। आपको ज्ञात होगा कि हम इन दिनों बाइबल की तीसरी पुस्तक लैव्य व्यवस्था का अध्ययन करते आ रहे हैं और हमने पिछले प्रसारण में पांचवें अध्याय को समाप्त किया था और अब हम छठवें अध्याय में इस बात को देखते हैं कि परमेश्वर उन पांच बलिदानों के संदर्भ में महायाजक और याजकों अर्थात हारून और उसके पुत्रों को विशेष निर्देश देते हैं। आप यहाँ पाते हैं कि परमेश्वर का निर्देश अगुवों से आरंभ होता है। परमेश्वर सबसे पहले अपने लोगों को निर्देशित करते हैं कि उन्हें क्या करना है। हम यहाँ पाते हैं कि प्रभु यीशु मसीह जो हमारा महायाजक है, वह ही हमारा बलिदान पशु भी है जो हमारे लिए वध किया गया। यह सारे बलिदान मसीह के लगातार समर्पण की ओर संकेत करते हैं और यह बताते हैं कि यह कार्य केवल वह ही कर सकता था। इसलिए हमारा पूरा भरोसा और आस्था उस पर ही आश्रित है। तो चलिए मित्रों, हम आज के अध्ययन को आरंभ करते हैं।
प्रियो, हम लय व्यवस्था की पुस्तक उसके छह अध्याय में होम बलि, अग्नि बलि, अन्न बलि और पाप बलि के विषय में देखेंगे। अध्याय छः और सात में विविध बलि के भिन्न भिन्न नियम प्रस्तुत हैं। पुरोहितों से संबंधित उनके विशिष्ट अंग और उनका भाग आदि के नियम व भेंट हैं। इस भाग का आरंभ पुरोहितों के लिए व हारून के पुत्रों के लिए विशेष निर्देश से होता है। चूँकि याजक वेदी पर सेवा करते थे और सभी प्रकार के चढ़ावे अग्नि वेदी पर चढ़ाने में व्यस्त रहते थे, यह सभी कुछ स्वर्ग के उस वास्तविकता की ओर संकेत है जहां प्रभु यीशु मसीह हमारा महायाजक सेवा करता है। एक और चौंकाने वाली बात है कि मसीह केवल पुरोहित ही नहीं परंतु चढ़ावा भी है। उसने स्वयं को बलिदान कर दिया। हम यीशु मसीह की देह के एक ही बार बलिदान चढ़ाए जाने के द्वारा पवित्र किए गए हैं और हर एक याजक तो खड़े होकर प्रतिदिन सेवा करता है और एक ही प्रकार के बलिदान को जो पापों को कभी भी दूर नहीं कर सकते बार-बार चढ़ाता है। पर यह व्यक्ति तो पापों के बदले एक ही बलिदान सर्वदा के लिए चढ़ाकर परमेश्वर के दाहिने हाथ जा बैठा है। इब्रानियों के पत्र दस अध्याय उसके पाँच से बारह पद में हम इसे देखते हैं। आपके और मेरे लिए स्वर्ग पर एक ऐसा महायाजक है जो बहुत व्यस्त भी है जब कहा कि वह जा बैठा, इसका अर्थ है छुटकारा पूर्ण हुआ। वह पिता के दाहिने हाथ पर जीवित है कि हम भी जीवित रहें। अब हम आगे देखते हैं जानबूझकर किए गए पापों के विशिष्ट कार्य। पापों की सूची यहाँ केवल नमूना है और दोषों की संख्या और सूची में जुड़ सकती हैं। वे ऐसे पाप हैं जो पड़ोसी के विरुद्ध प्रतिदिन के व्यवहार में दिखाई देते हैं। तो आइए हम पढ़ते हैं लय व्यवस्था की किताब उसके छः अध्याय और एक पद से लेकर सात पद तक। लिखा है, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, यदि कोई यहोवा का विश्वासघात करके पापी ठहरे, जैसा कि धरोहर व लेन देन व लूट के विषय में अपने भाई से छल करे, वह उस पर अंधेर करे, वह पड़ी हुई वस्तु को पाकर उसके विषय झूठ बोले और झूठी शपथ भी खाए, ऐसी कोई भी बात क्यों न हो जिसे करके मनुष्य पापी ठहरते हैं, तो जब वह ऐसा काम करके दोषी हो जाए, तब जो भी वस्तु उसने लूट व अंधेर करके वह धरोहर वह पाई हो, चाहे कोई वस्तु क्यों न हो जिसके विषय में उसने झूठी शपथ खाई हो, तो वह उसको पूरा पूरा लौटा दे और पांचवा भाग भी बढ़ाकर भर दे। जिस दिन यह मालूम हो कि वह दोषी है, उसी दिन वह वस्तु को उसके स्वामी को लौटा दे और वह यहोवा के सम्मुख अपना दोष बलि भी ले आए। मेरे प्रियो, पिछले अध्याय की अपेक्षा यह स्पष्ट रूप से परमेश्वर का अलग प्रकाशन दिखाई पड़ता है। इससे पता चलता है कि पड़ोसी के विरुद्ध पाप परमेश्वर के भी विरुद्ध पाप है। इसलिए प्रभु यीशु ने कहा, इस कारण जो कुछ तुम चाहते हो कि मनुष्य तुम्हारे साथ करे, तुम भी उनके साथ वैसा ही करो, क्योंकि व्यवस्था और भविष्यद्वक्ताओं की शिक्षा यही है। दूसरा राजा छह अध्याय के पांच पद में इसका उदाहरण मिलता है। जब एलीशा के विद्यार्थी उधार लिया हुआ कुल्हाड़ा खो बैठते हैं, जैसे संगति, इस अवतरण में व्यापार भागीदारी ही है। हिंसा से प्राप्त करना जबरदस्ती का सौदा है, जैसा अहाब ने नाबात की दाख की बारी में पहला राजा 21 अध्याय उसके 2 से 16 पद में हम इसे पाते हैं। मुझे दोहराना होगा कि किसी निकटतम व्यक्ति के विरुद्ध कुछ करना परमेश्वर के विरुद्ध करने के बराबर है। तो आइए हम आगे देखते हैं होम बलि से संबंधित नियम। लय व्यवस्था की पुस्तक 6 अध्याय उसके 8 और 9 पद में लिखा है, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, हारून और उसके पुत्रों को आज्ञा देकर यह कह कि होम बलि की व्यवस्था यह है, अर्थात होम बलि ईंधन के ऊपर रात भर भोर तक वेदी पर पड़ा रहे और वेदी की अग्नि वेदी पर जलती रहे। वेदी पर सारी रात अग्नि बलि रखी जाती थी और अग्नि भी प्रज्वलित रहती थी ताकि पशु बलि भस्म हो जाए। यह प्रभु यीशु मसीह के लगातार समर्पण की ओर संकेत है।
इससे यह तथ्य भी स्पष्ट होता है कि हमें स्वयं को जीवित बलिदान करके उसे अर्पित करना है। रोमियो के पत्र बारह अध्याय के सात पद में हम पाते हैं। यूहन्ना रचित सुसमाचार छह अध्याय उसके उनतीस पद में हम पाते हैं। आगे लय व्यवस्था की पुस्तक छह अध्याय उसके दस और ग्यारह पद में हम पढ़ते हैं, और याजक अपने सनी के वस्त्र और अपने तन पर अपनी सनी के जांघिया पहनकर होम बलि की राख जो आग के भस्म करने से वेदी पर रह जाए उसे उठाकर वेदी के पास रखे। तब वह अपने वस्त्र उतारकर दूसरे वस्त्र पहनकर राख को छावनी से बाहर किसी शुद्ध स्थान पर ले जाए। परमेश्वर ने विस्तार पूर्वक उन कपड़ों के बारे में निर्देश दिए हैं जिन्हें पुरोहितों को पहनना है। उसे न केवल लंबा अंगरखा धारण करना था जैसा साधारण पुरोहित पहनते हैं, परंतु सूती जांघिया भी। ऐसा क्यों? शरीर को पूरी तरह ढकना चाहिए। मेरे प्रियो, पुरोहित जब भस्म राख उठा ले तो अपने वस्त्र उतारे तथा नए पहरावे को धारण करे। वेदी की भस्म राख मौलिक रूप से पाप पर न्याय बताती है। फिर राख भी दूषित थी, इसको निकालकर स्वच्छ स्थान पर रखना चाहिए। यह पाप से अशुद्धता का कितना सुंदर चित्रण है। लय व्यवस्था की किताब उसके छह अध्याय के बारह और तेरह पद में लिखा है, और वेदी पर अग्नि जलती रहे और कभी बुझने ना पाए, और याजक भोर भोर उस पर लकड़ियां जलाकर होम बलि के टुकड़ों को उसके ऊपर सजाकर धर दे और उसके ऊपर मेल बलियों की चर्बी को जलाया करे। वेदी पर आग लगातार जलती रहे, वह कभी बुझने ना पाए। यूहन्ना की सुसमाचार उसके तीन के छत्तीस में लिखा है, जो पुत्र पर विश्वास करता है अनंत जीवन उसका है, परंतु जो पुत्र की नहीं मानता वह जीवन को नहीं देखेगा, परंतु परमेश्वर का क्रोध उस पर रहता है। आगे हम देखते हैं अन्न बलि से संबंधित नियम। लय व्यवस्था की पुस्तक छः अध्याय उसके चौदह और पंद्रह पद में लिखा है, अन्न बलि की व्यवस्था इस प्रकार है कि हारून के पुत्र उसको वेदी के आगे यहोवा के समीप ले आएं और वह अन्न बलि के तेल मिले हुए मैदे में से मुट्ठी भर और उस पर का सब लोबान उठाकर अन्न बलि के स्मरणार्थ के इस भाग को यहोवा के सम्मुख सुखदायक सुगंध के लिए वेदी पर जलाए। पुनः पुरोहितों को निर्देश दिए गए हैं। भेंटकर्ता एक आराधक है जो वेदी के समक्ष परमेश्वर के सम्मुख आनंद के साथ उपस्थित होता है। याजक उसके बलिदान चढ़ाता है। लय व्यवस्था की पुस्तक छह अध्याय के सोलह और सत्रह पद में आगे लिखा है, और उसमें से जो शेष रह जाए उसे हारून और उसके पुत्र खा जाएं। वह बिना खमीर पवित्र स्थान में खाया जाए, अर्थात वे मिलाप वाले तंबू के आंगन में उसे खाएं। वह खमीर के साथ पकाया ना जाए, क्योंकि मैंने अपने हव्य में से उसको उनका निज भाग होने के लिए उन्हें दिया है। इसलिए जैसा पाप बलि और दोष बलि परम पवित्र है, वैसा ही वह भी है।
लिखा है, वह खमीर के साथ नहीं खाया जाएगा। पुराने अनुवाद में अखमीरी ही खाया जाए। पवित्र स्थान जहाँ खाना था वह मिलाप वाले तंबू का बाहरी आंगन था। परमेश्वर वहाँ था, अतः वह स्थान पवित्र था। परमेश्वर की उपस्थिति स्थान को पवित्र बनाती है। स्मरण रहे कि मूसा से जूते उतारने को कहा गया था, क्योंकि जिस स्थान पर वह खड़ा था वह पवित्र स्थान था। निर्गमन की पुस्तक तीन अध्याय के पाँच पद में हम इसे देखते हैं। पतरस भी कहता है, तब हम उसके साथ पवित्र पहाड़ पर थे। दूसरा पतरस के पत्र एक अध्याय उसके अठारह पद में हम पाते हैं। लय व्यवस्था छह अध्याय उसके अठारह पद में लिखा है, हारून के वंश के सब पुरुष उसमें से खा सकते हैं। तुम्हारी पीढ़ी पीढ़ी में यहोवा के हवनों में से यह उनका भाग सदैव बना रहेगा। जो कोई उन हवनों को छुए वह पवित्र ठहरेगा। सभी विश्वासीगण हमारे प्रभु यीशु के पवित्र मनुष्यत्व की महिमा और सौंदर्य के अद्भुत आनंद के भागीदार बनते हैं। लय व्यवस्था की पुस्तक छह अध्याय उसके उन्नीस से तेईस पद में आगे लिखा है, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, जिस दिन हारून का अभिषेक हो उस दिन वह अपने पुत्रों के साथ यहोवा को यह चढ़ावा चढ़ाए, अर्थात एपा का दसवां भाग मैदा नित्य अन्न बलि में चढ़ाए, उसमें से आधा भोर को और आधा संध्या के समय चढ़ाए। वह तवे पर तेल के साथ पकाया जाए। जब वह तेल से तर हो जाए तब उसे ले आना। इस अन्न बलि के पके हुए टुकड़े यहोवा के सुखदायक सुगंध के लिए चढ़ाना, और उसके पुत्रों में से जो भी उस याजक पद पर अभिषिक्त होगा वह भी उसी प्रकार का चढ़ावा चढ़ाया करे। यह विधि सदा के लिए है कि यहोवा के सम्मुख वह संपूर्ण चढ़ावा जलाया जाए। याजक के संपूर्ण अन्न बलि भी सब जलाए जाएं, वह कभी न खाया जाए। मेरे प्रियो, पुरोहितों के लिए अन्न बलि को न केवल खाना परंतु उसमें से दशमांश भी चढ़ाना था। जो पुरोहित दसवां अंश ग्रहण करते उसे उसका दशमांश भी देना था, अर्थात दशमांश निरंतर चढ़ाना था। पुरोहितों को लेना और देना दोनों आवश्यक था। आगे हम देखते हैं पाप बलि के संबंध में। लय व्यवस्था की पुस्तक छह अध्याय उसके चौबीस से तीस पद में आगे लिखा है, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, हारून और उसके पुत्रों से यह कह कि पाप बलि की व्यवस्था यह है, अर्थात जिस स्थान में होम बलि पशु वध किया जाता है उसी में पाप बलि पशु भी यहोवा के सम्मुख बलि किया जाए, वह परम पवित्र है। और जो याजक पाप बलि चढ़ावे वह उसे खाए, वह पवित्र स्थान में अर्थात मिलाप वाले तंबू के आंगन में खाया जाए। जो कुछ उसके मांस से छू जाए वह पवित्र ठहरेगा।
और यदि उसके लहू की छींटे किसी वस्त्र पर पड़ जाएं तो उसे किसी पवित्र स्थान में धो देना, और वह मिट्टी का पात्र जिसमें वह पकाया गया हो तोड़ दिया जाए। यदि वह पीतल के पात्र में सिझाया गया हो तो वह मांजा जाए और जल से धोया जाए, और याजकों में से सब पुरुष उसे खा सकते हैं। पर जिस पाप बलि पशु के लहू में से कुछ भी खून मिलाप वाले तंबू के भीतर पवित्र स्थान में प्रायश्चित करने को पहुंचाया जाए, तब तो उसका मांस कभी न खाया जाए, वह आग में जला दिया जाए। याजकों और पुरोहितों के लिए पुनः आदेश दिए गए हैं। पाप बलि क्रूस पर किए गए कार्य के विषय बोलती है और उसे अग्नि बलि के साथ चढ़ाना था। होम बलि मसीह के चरित्र को दर्शाती है। मसीह पवित्र, निर्दोष होना चाहिए तथा पाप रहित, जिसे संतोषप्रद चढ़ावा हो। वह बचाने योग्य समर्थ होना चाहिए। इसलिए कुंवारी कन्या से जन्म लेना उद्धार के लिए आवश्यक था। केवल वही पवित्र आत्मा से गर्भ में आकर कुंवारी से पैदा हुआ। पाप बलि पवित्र थी क्योंकि मसीह पाप रहित थे। प्रियो, अब हम आगे देखते हैं अध्याय सात, जिसका विषय है दोष बलि और मेल बलि के नियम। इन दोनों बलिदानों के संबंध में पुरोहितों को दिए गए निर्देश इस अध्याय में भी शुरू हैं। दूसरे बलिदानों की अपेक्षा ये दोनों अधिक व्यक्तिगत हैं। दोष किसी इस्राएली विशेष का होता था, न कि पूरी मंडली का। विश्वासियों के समूह में शांति मेल अंततः व्यक्ति द्वारा ही उपयोग होना था। आगे देखते हैं दोष बलि के संबंध में लैव्यव्यवस्था की पुस्तक सात अध्याय उसके एक से सात पद में लिखा है, फिर दोष बलि की व्यवस्था यह है, वह परम पवित्र है। जिस स्थान पर होम बलि पशु का वध करते हैं उसी स्थान पर दोष बलि पशु का भी बलि करें, और उसके लहू को याजक वेदी पर चारों ओर छिड़के, और वह उसमें की सब चर्बी को चढ़ाए, अर्थात उसकी मोटी पूंछ को, और जिस चर्बी से अंतड़ियाँ ढपी रहती हैं वह भी, और दोनों गुर्दे और जो चर्बी उनके ऊपर और कमर के पास रहती है, और गुर्दों समेत कलेजे के ऊपर की झिल्ली, इन सबों को वह अलग करे, और याजक इन्हें वेदी पर यहोवा के लिए हवन करे, तब वह दोष बलि होगा। याजकों में के सब पुरुष उसमें से खा सकते हैं। वह किसी पवित्र स्थान में खाया जाए, क्योंकि वह परम पवित्र है। जैसा पाप बलि है वैसा ही दोष बलि भी है। उन दोनों की एक ही व्यवस्था है। जो याजक उन बलियों को चढ़ा के प्रायश्चित करे, वही उन वस्तुओं को ले ले। दोष बलि की व्यवस्था ठीक उसी नमूने पर है जैसा पाप बलि के लिए है। यद्यपि यह पाप के कार्य के लिए और बलिकर्ता को याद दिलाते हैं कि बलिदान पवित्र है। मसीह की योग्यता और कीमत को आंका नहीं जा सकता। अब आगे हम देखते हैं लैव्यव्यवस्था सात अध्याय के आठ पद में लिखा है, और जो याजक किसी के लिए होम बलि को चढ़ाए उस होम बलि पशु की खाल को वही याजक ले ले।
वास्तव में पशु का एक ऐसा अंग है जिसे जलाया नहीं जाता, वह चमड़ा है और याजक के पास जाना है। यह यीशु की धार्मिकता को पहन लेने की ओर संकेत करता है। परमेश्वर यीशु मसीह से संतुष्ट है और हमें भी मसीह में ही देखते हैं, अर्थात परमेश्वर की वह धार्मिकता जो यीशु मसीह पर विश्वास करने से सब विश्वास करने वालों के लिए है, क्योंकि कुछ भेद नहीं। रोमी के पत्र तीन अध्याय के बाईस पद में हम इसे देखते हैं। अब लैव्यव्यवस्था की पुस्तक सात अध्याय उसके नौ से दस पद में आगे लिखा है, और तंदूर में व कड़ाही में वह तवे पर पके हुए सब अन्न बलि उसी याजक की होंगी जो उन्हें चढ़ाता है। और सब अन्न बलि जो चाहे तेल से सने हुए हों चाहे रूखे हों, वे हारून के सब पुत्रों को एक समान मिले। प्रत्येक वस्तु जो तंदूर में या तवे में सेकी गई हो पुरोहितों का भाग थी। इस प्रकार की सभी भेंट बलि पर संपूर्ण याजक समाज का अधिकार था। आगे हम देखेंगे मेल बलि के संबंध में। लय व्यवस्था की पुस्तक सात अध्याय उसके ग्यारह और बारह पद में लिखा है, और मेल बलि की जिसे कोई यहोवा के लिए चढ़ाए, व्यवस्था यह है, यदि वह उसे धन्यवाद के लिए चढ़ाए तो धन्यवाद बलि के साथ तेल से सने हुए अखमीरी फुलके और तेल से चुपड़ी हुई अखमीरी फुलके और तेल से चुपड़ी हुई अखमीरी रोटियां और तेल से सने हुए मैदे के फुलके तेल से तर चढ़ाए। यहाँ इस तथ्य पर जोर है कि यह स्वतंत्र इच्छा से चढ़ाई हुई बलि है। इसका कारण धन्यवाद है। इसका विश्वासियों के लिए एक विशिष्ट अर्थ है, इसलिए हम उसके द्वारा स्तुति रूपी बलिदान अर्थात उन होठों का फल जो उसके नाम का अंगीकार करते हैं परमेश्वर के लिए सर्वदा चढ़ाया करें। इब्रानियों के पत्र तेरह अध्याय उसके पंद्रह पद में हम इसे पाते हैं। आगे हम देखेंगे लैव्यव्यवस्था की पुस्तक सात अध्याय उसके तेरह और चौदह पद में लिखा है, और वह अपने धन्यवाद वाले मेल बलि के साथ अखमीरी रोटियां और तेल से सने हुए मैदे के फुलके तेल से तर चढ़ाए, और ऐसे एक एक चढ़ावे में से वह एक एक रोटी यहोवा को उठाने की भेंट करके चढ़ाए। वह मेल बलि के लहू के छिड़कने वाले याजक की होगी। प्रियो ध्यान दें, पद बारह में अखमीरी फुलके व अखमीरी रोटियां हैं, पद तेरह में खमीरी रोटियां हैं। कुछ अद्भुत प्रतीत होता है, ऐसा क्यों? जबकि खमीर सैद्धांतिक रूप से बुराई है, इसलिए क्योंकि पद बारह में मसीह हमारा मेल बलि है और वह निष्पाप है। पद तेरह में वह बलि चढ़ाने वाला मेल वाले में धन्यवाद के साथ भागीदार बनता है। उसके पाप क्षमा हुए और उसका मेल परमेश्वर से हुआ है, परंतु उसमें कुछ बुराई अब तक है, खमीर मौजूद है। परमेश्वर से मेल विश्वासी की निष्पाप यानी कि पाप रहित सिद्धता पर निर्भर नहीं करता, खमीर कुछ मात्रा में मौजूद है। इसका अनुभव करना कितना महत्वपूर्ण है। यदि हम कहें कि हम में कुछ भी पाप नहीं तो अपने आप को धोखा देते हैं और हम में सत्य नहीं। पहला यूहन्ना के पत्र एक अध्याय उसके आठ पद में हम देखते हैं। आगे हम देखते हैं लैव्यव्यवस्था की पुस्तक सात अध्याय उसके पंद्रह से अठारह पद में लिखा है, और उस धन्यवाद वाले मेल बलि का मांस बलिदान चढ़ाने के दिन ही खाया जाए, उसमें से कुछ भी भोर तक शेष न रह जाए। पर यदि उसके बलिदान का चढ़ावा मन्नत का व स्वेच्छा का हो तो उस बलिदान को जिस दिन वह चढ़ाया जाए उसी दिन वह खाया जाए, और उसमें से जो शेष रह जाए वह दूसरे दिन भी खाया जाए। परंतु जो कुछ बलिदान के मांस में से तीसरे दिन तक रह जाए वह आग में जला दिया जाए, और उसके मेल बलि के मांस में से यदि कुछ भी तीसरे दिन खाया जाए तो वह ग्रहण न किया जाएगा और न धार्मिकता में गिना जाएगा। वह घृणित कर्म समझा जाएगा और जो कोई उसमें से खाए उसका अधर्म उसी के सिर पर पड़ेगा। मेल बलि को एक ही बार में खाकर समाप्त करना था, इसमें देर नहीं होनी थी। इसी प्रकार हमें मेल का आत्मा और परीक्षा के ऊपर विजय पाने के लिए मसीह के अति निकट रहना है। लय व्यवस्था की पुस्तक सात अध्याय उसके उन्नीस और बीस पद में लिखा है, फिर जो मांस किसी अशुद्ध वस्तु से छू जाए वह न खाया जाए, वह आग में जला दिया जाए। फिर मेल बलि का मांस जितने शुद्ध हों वे भी खाएँ, परंतु जो अशुद्ध होकर यहोवा के मेल बलि के मांस में से कुछ खाए वह अपने लोगों में से नाश किया जाए। एक अशुद्ध व्यक्ति जिसने मेल बलि में से कुछ खाया वह जाति बाहर किया जाए। इसी प्रकार आज भी विश्वास करने वालों को परमेश्वर की संगति में प्रवेश से पहले अपने जीवन के पापों का अंगीकार करना चाहिए। लय व्यवस्था सात अध्याय उसके बाईस से तेईस पद और छब्बीस से सत्ताईस पद में आगे हम पढ़ते हैं, लिखा है, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, इस्राएलियों से इस प्रकार कह कि तुम लोग न तो बैल की कुछ चर्बी खाना और न भेड़ व बकरी की, और तुम अपने घर में किसी भांति का लहू, चाहे पक्षी का हो चाहे पशु का हो, ना खाना। हर एक प्राणी जो किसी भांति का लहू खाएगा वह अपने लोगों में से नाश किया जाएगा। हमें ज्ञात है कि लहू के सेवन पर पाबंदी है और इसकी चर्चा हम पहले कर चुके हैं। याद करें कि लहू अर्थात रक्त से हमारा छुटकारा हुआ है और परमेश्वर की स्वीकृति होने का केवल यही आधार भी है। उन्हें चर्बी खाने की भी मनाही थी क्योंकि चर्बी ईश्वर का भाग है। लय व्यवस्था सात अध्याय उसके 28 से 34 पद में लिखा है, फिर यहोवा ने मूसा से कहा, इस्राएलियों से इस प्रकार कह कि जो यहोवा के लिए मेल बलि चढ़ाए वह उसी मेल बलि में से यहोवा के पास भेंट ले आए। वह अपने ही हाथों से यहोवा के हव्य को अर्थात छाती हिलाने की भेंट करके यहोवा के सामने हिलाई जाए। और याजक चर्बी को तो वेदी पर जलाए, परंतु छाती हारून और उसके पुत्रों की होगी। फिर तुम अपने मेल बलियों में से दाहिनी जांघ को भी उठाने की भेंट करके याजक को देना। हारून के पुत्रों में से जो मेल बलि के लहू और चर्बी को चढ़ाए, दाहिनी जांघ उसी का भाग होगा, क्योंकि इस्राएलियों के मेल बलियों में से हिलाने की भेंट की छाती और उठाने की भेंट की जांघ को लेकर मैंने याजक हारून और उसके पुत्रों को दिया है कि यह सर्वदा इस्राएलियों की ओर से उनका हक बना रहे। हारून, उसके पुत्र और पुरोहितों को मेल बलि के पशु की छाती व जांघ का भाग प्राप्त होता था। छाती से मसीह का हमारे लिए प्रेम का संकेत है। कंधे मसीह की शक्ति और बल को बताते हैं। वह दुर्दशा से बचाने में समर्थ है। यूहन्ना रचित सुसमाचार 10 अध्याय उसके 27 से 30 पद में लिखा है, मेरी भेड़ें मेरा शब्द सुनती हैं और मैं उन्हें जानता हूँ और वे मेरे पीछे पीछे चलती हैं और मैं उन्हें अनंत जीवन देता हूँ और वे कभी नाश नहीं होंगी और कोई उन्हें मेरे हाथ से छीन न लेगा। मेरा पिता जिसने उन्हें मुझको दिया है सबसे बड़ा है और कोई उन्हें पिता के हाथ से छीन नहीं सकता। मैं और पिता एक हैं। वह अपनों से अनंत प्रेम करता है। वह उन्हें नीचे स्थान से भी बचाता है। पुराना नियम के सभी बलिदान सिद्ध नमूने की मांग हैं और वह मसीह में उपलब्ध हुई है। इब्रानियों के पत्र 9 अध्याय के 28 पद में लिखा है, वैसे ही मसीह भी बहुतों के पापों को उठा लेने के लिए एक बार बलिदान हुआ और जो लोग उसकी बाट जोहते हैं उनके उद्धार के लिए दूसरी बार बिना पाप उठाए हुए दिखाई देगा। लैव्यव्यवस्था 7 अध्याय उसके 35 से 38 पद में हम देखते हैं, जिस दिन हारून और उसके पुत्र यहोवा के समीप याजक पद के लिए आ गए, उसी दिन यहोवा के हब्बियों में से उनका यही अभिषिक्त भाग ठहराया गया। अर्थात जिस दिन यहोवा ने उसका अभिषेक किया, उसी दिन उसने आज्ञा दी कि उनको इस्राएलियों की ओर से ये ही भाग नित मिला करे। उनकी पीढ़ी पीढ़ी के लिए उनका यही हक ठहराया गया। होम बलि, अन्न बलि, पाप बलि, दोष बलि, याजकों के संस्कार बलि और मेल बलि की व्यवस्था यही है। जब यहोवा ने सीनै पर्वत के पास के जंगल में मूसा को आज्ञा दी कि इस्राएली मेरे लिए क्या-क्या चढ़ावे चढ़ाएं, तब उसने उनको यही व्यवस्था दी थी। परमेश्वर इस प्रकार अध्याय 6 और 7 में बलिदानों के संबंध में हारून और याजकों को दिए गए निर्देशों को समाप्त करते हैं।
प्रिय दोस्तों, हमने आज विस्तार से इस बात को जाना कि होम बलि, अन्न बलि, पाप बलि और दोष बलि चाहे जानबूझकर या अनजाने में हो, उसके लिए हमें क्षमा प्राप्त करने की आवश्यकता है।
एक विशेष बात यहाँ यह भी है कि पुरोहितों का भाग उस चढ़ावे में से ही आता था जो लोग बलिदान किया करते थे, पर पुरोहितों को भी उसका दशवांश देना होता था, जो नियम आज भी हम सबों के लिए लागू है। एक और महत्वपूर्ण बात यह है कि परमेश्वर ने उत्तम भाग याजकों के लिए रखा जो उसकी सेवा मंदिर में करते थे, जो प्रकट करता है कि परमेश्वर की सेवा से उत्तम कार्य और कुछ भी नहीं है। हमने देखा कि पुराने नियम के बलिदान भी सिर्फ पाप क्षमा के प्रगटीकरण थे, पर पापों की क्षमा मसीह पर विश्वास करने के द्वारा ही उन्हें प्राप्त हुई। हम इससे यह समझ पाते हैं कि जब से परमेश्वर ने पापों की क्षमा के लिए बलिदान स्थापित किया, तब भी मसीह के भविष्य में किए जाने वाले बलिदान पर विश्वास के द्वारा ही पुराने नियम के संत उद्धार प्राप्त करते आ रहे हैं और आज भी यह हमारे लिए कारक है। इस कारण यह रीति विधि कार्य नहीं करती, पर केवल मसीह पर विश्वास ही एकमात्र है जो हमें पापों की क्षमा प्रदान करता है। जैसा कि इफिसियों की पत्री उसके दूसरे अध्याय के आठवें वचन में लिखा है कि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उद्धार हुआ है और यह तुम्हारी ओर से नहीं वरन परमेश्वर का दान है। दोस्तों, क्या आपने परमेश्वर के इस दान को प्राप्त किया है? आइए हम प्रार्थना के साथ अपने अध्ययन को समाप्त करें और यह प्रार्थना करें कि परमेश्वर द्वारा प्रभु यीशु मसीह का ये वरदान हमें प्राप्त हो सके। हमारे स्वर्गीय पिता, हम धन्यवाद देते हैं कि आपने एकमात्र विश्वास को हमारे लिए कारक साबित किया कि हम प्रभु यीशु मसीह पर यदि विश्वास करते हैं तो वह हमारे स्थान पर उस क्रूस पर बलिदान होता है, उस पवित्र वेदी पर बलिदान होता है और हमारा स्थान प्रभु यीशु स्वयं ले लेता है। प्रभु, इस अद्भुत प्रेम के लिए धन्यवाद देते हैं। हमारे जितने भी दर्शक आज आपकी ओर अपने मनों को लगाते हैं और ये प्रार्थना करते हैं कि उनके पाप प्रभु यीशु मसीह के द्वारा से क्षमा किए जाएं, प्रभु आप उन्हें ग्रहण करें। और हमारा निवेदन है प्रभु आपसे कि हमारे सभी दर्शकों को आप आशीषित करें। उनकी जो भी आवश्यकता हो प्रभु, उनकी जो भी कमी हो, उसमें आप उन्हें भरपूरी प्रदान करें। हमारे प्रभु यीशु मसीह के नाम से इस विनती को मांगते हैं, आमीन।
प्रश्न क्रमांक पंद्रह। झूठी शपथ खाने पर व्यवस्था के अनुसार दंड में कितना बढ़ाकर लौटाना होता था? ए दसवां भाग, बी दो गुना, सी पांचवा भाग, डी केवल मूल भाग। प्रश्न क्रमांक सोलह। किस बलि को एक ही बार में खाकर समाप्त करना होता है? ए मेल बलि, बी दोष बलि, सी अन्न बलि, डी होम बलि।
उत्तर के लिए आप अपना नाम, पता, प्रश्नोत्तर क्रमांक और अपने विकल्प के साथ स्क्रीन पर अंकित किए गए तरीके से लिखकर एसएमएस या व्हाट्सएप के माध्यम से nine one nine eight two one zero zero one eight पर हमें 24 घंटे के अंदर भेज दें।